Hello friends, welcome to at the rate सात सौ छियासी kitchen. आज मैं आप लोगों को बिना साँचे का एकदम ज़बरदस्त नाश्ता शेयर करने वाली हूँ। इसे हम चिकन से बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ ग्राम bonless chicken ले लिया है और उसको अच्छे से वॉश कर लिया है, पीसेस में कट कर लिया है छोटे-छोटे। अब इसके अंदर मैं चार Hari mirch को कट करके डालूंगी। रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार बनाइएगा तो इसका स्वाद आप भूल नहीं पाएंगे। बहुत ही ज़बरदस्त की रेसिपी है, इसे आप Ramzan में इफ्तार में बना सकते हैं। चार Hari mirch के बाद मैंने तीन से चार lahsun ki kaliyan और आधा इंच के करीब adrakh को मैंने बारीक ऐसे कट कर लिए हैं। अब इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी मिक्सर में। ग्राइंड करते समय बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है, हल्का सा एक एक चम्मच डालना है, एकदम सूखा सूखा सा इसको ग्राइंड करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने ग्राइंड कर लिया है, एकदम बिल्कुल सूखा सा। इसको साइड में रख देते हैं। गैस ऑन करके मैंने पैन चढ़ा दिया है, उसमें मैंने एक छोटा चम्मच oil डाला हुआ है। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो उसमें मैंने मीडियम साइज़ के pyaz को चॉप करके डाल दिया है। इसको सोटे कर लेते हैं। ज़्यादा नहीं pyaz को भूनना है, बस हल्का सा नरम कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं pyaz हमारा हल्का सा नरम हो गया है। अब इसमें dry masala ऐड करेंगे, जिसमें मैंने हाफ चम्मच haldi p/w, हाफ चम्मच jira p/w, हाफ चम्मच kalimirchp/w, lal mirch p/w हाफ चम्मच, namak sawad ke anusar डाल दिया है। सभी मसालों को pyaz के साथ अच्छे तरीके से भूनेंगे। यहाँ पर फ्लेम हमारा मीडियम टू लो होना चाहिए, क्योंकि dry masala जल्दी जलने का डर रहता है। तो लो फ्लेम पर ही हम लोग भूनेंगे ताकि अच्छा से भुना जाए। अच्छे से जब ये भुना जाए तो जो चिकन था पिसा हुआ उसको इसके अंदर डाल देंगे और सभी को चम्मच से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ। फ्लेम को मीडियम टू हाई कर लेंगे। तो जैसे जैसे हम लोग भूनेंगे चिकन अपना पानी छोड़ता जाएगा और चम्मच से इस तरीके से चलाते रहेंगे। बेसिकली देखिए पानी अपना चिकन छोड़ दिया है। अब इसको चम्मच से तोड़ लेंगे। बहुत ही ईजिली ये टूट जाएगा और साथ-साथ में Cook भी हो जाएगा और भुना भी जाएगा। चिकन का जो कच्चा पानी होता है वो बिल्कुल सूख जाएगा। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से मैंने भून लिया है, इसको बारीक तोड़ भी लिया है। तो फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको साइड में रख देंगे। अब मैंने लिया है एक कटोरी, उसमें मैंने 1 cup maida डाला हुआ है और सेम कप से 1 cup आटा ले लिया है। आप चाहे तो सिर्फ maida से भी बना सकते हैं या फिर gehu ka aata से भी बना सकते हैं। इसमें मैंने हाफ चम्मच नमक, थोड़ा सा mangrail और moin के लिए थोड़ा सा oil डालकर इसको अच्छे तरीके से आटे के साथ मिला लूँगी। अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक सॉफ्ट डो रेडी कर लेंगे।
तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि आप लोगों का एक कमेंट मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। इसी तरीके से मैंने यहाँ पर एकदम सॉफ्ट डो लगा लिया है और इसको अब साइड में रख देते हैं। यहाँ पर चिकन लिया है मैंने जो भून के रखा था, उसमें एक बड़े साइज़ के प्याज को चॉप करके डाल देंगे। आधा इंच अदरक को बारीक काट कर डालेंगे, दो से तीन Hari mirch, थोड़ा सा धनिया पत्ता और नमक तो मैंने डाला ही है, हाफ चम्मच नमक भी डाल देंगे और यहाँ पर आधा नींबू का जूस इसके अंदर डाल देंगे। सभी को अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी और बहुत ही चटपटा और टेस्टी स्टफिंग बनके रेडी है। अब इसको साइड में रख देती हूँ और यहाँ पर जो हम लोगों ने आटा लगाया था उसको इस तरीके से हाथों से मसल लेंगे और इसको चार भाग में मैं कर लूँगी। और एक भाग को लेकर इस तरीके से गोल गोल लोइया कट करके बना लेना है और इसको अब बेल लेंगे। जो फ्रेंड्स मेरे चैनल पर न्यू है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ सबसे पहले आप देख सकें। इसको बेल लेंगे तो यहाँ पर मैंने बेल लिया है, एकदम बराबर में बेलना है। और एक कटोरी या ग्लास ले लीजिएगा और इस तरीके से गोल गोल कट कर लीजिएगा। आप चाहे तो ऐसे एक एक छोटा छोटा लोइया लेकर गोल गोल बेल भी सकते हैं, लेकिन उस तरीके से टाइम लगता है। और ये देखिए एक पूरी को मैंने ले लिया है और उसमें स्टफिंग को डाल दिया है। बिना सांचे का हम लोग बनाएंगे और बहुत ही डिजाइनर यहाँ पर गुजिया बन के रेडी होगा। तो देखिए उसके दोनों मुंह को बंद कर लेना है और कांटा से इस तरीके से डिजाइन क्रिएट करना है। आप देख सकते हैं बहुत ही इजी है, देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में तो पूछिए ही मत। तो इसी तरीके से मैं फिर से एक बनाकर दिखा रही हूँ। एक पूरी को लेकर उसमें स्टफिंग को डालेंगे और उसके दोनों मुंह के साइड को एकदम बंद कर लेंगे अच्छे से और उसके बाद नीचे में रखकर कांटा से इस तरीके से डिज़ाइन क्रिएट कर लेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं मैं कर रही हूँ। बनाना बहुत ही आसान है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर सभी को मैंने रेडी कर लिया है। गैस ऑन करके मैंने तेल डाल दिया है कढ़ाई में और पहले से ही मैंने तेल को गर्म कर रखा था। अब उसमें एक एक गुजिया को मैं डालकर इसको फ्राई कर लूँगी। वैसे भी Ramzan में तरह तरह के इफ्तार में हम लोग बनाते हैं, खाते हैं। ये रेसिपी भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है और ऐसे भी आप बनाकर खा सकते हैं। शाम को कोई भी मेहमान आए आप झटपट बना लेते हैं, थोड़े से चिकन से बन जाता है और बहुत ही मज़ेदार का बनता है। तो सभी को मैं इसी तरीके से फ्राई कर लूँगी और एक प्लेट में मैंने यहाँ पर निकाल दिया है। सुपर टेस्टी नाश्ता बन के रेडी है। हमारे यहाँ तो इसे chicken samosa बोला जाता है, आपके यहाँ क्या बोला जाता है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो एक बार ट्राई कीजिएगा, बनाइएगा। मिलते हैं ऐसी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।